दोस्तों, आपने वो भजन सुना होगा, लाली मेरे श्याम की जित देखूं तित लाल, लाली देखन मैं चली मैं भी हो गई लाल। दोस्तों, आज सब लाल ही लाल आपको नजर आ रहा होगा मेरे अलावा, क्योंकि मैं तो हमेशा ही वाइट पहनता हूँ, आपको पता है। लेकिन बाकी चारों तरफ लाल ही लाल दिख रहा होगा। बताता हूँ इस लाली की क्या है लालिमा, क्या है इस लाल का रहस्य। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय अजमेरा, Ajmera Fashion Surat से एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Ajmera Fashion के इस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, जहां कुछ न कुछ नया प्रोडक्ट हम आप लोगों के लिए लेके आते हैं, कुछ न कुछ नई जानकारी आप लोगों के लिए लेके आते हैं। लेकिन कुछ जानकारियां पुरानी होती है जो कि हम देते हैं आप लोगों को, छः महीने से देते रहते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करने की वजह से, नोटिफिकेशन ऑन नहीं करने की वजह से शायद आप लोगों तक वो जानकारी नहीं पहुंच पाती है। तो सबसे पहले वो जानकारी दे दूं कि सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। Ajmera Fashion का एड्रेस चेंज हो गया है, अभी भी कस्टमर पुराने एड्रेस पे पहुंच जा रहे हैं जो पिछले तीन तीन साल से शायद वीडियो देख रहे हैं। जो रिपीट आ रहे हैं उनको तो पता लग जा रहा है, वो यहीं पहुंच जा रहे हैं, लेकिन डेली दिन में पाँच सात कस्टमर पुराने एड्रेस पे पहुंच जा रहे हैं जो पहले से, बहुत पहले से वीडियो देख रहे हैं। उन लोगों के लिए ये मैं एक जनहित में जारी सूचना है कि आप प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिए। देखिए, एड्रेस फिर भी कभी-कभी चेंज होता है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि जो रोज़ आपको नई हम लोग दिखाते रहते हैं। जैसे अभी सामने करवा चौथ आने वाला है, त्योहारों का सीज़न है, बहुत सारे शुभ प्रसंग का सीज़न है, विधि विधान का सीज़न है, त्योहार का सीज़न है। तो ये सब लाल ही लाल कलर इसलिए दिखा रहे हैं, किसी भी शुभ कार्य में, मंगल कार्य में लाल कलर का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसीलिए स्पेशल आज मैं लाल का ये वीडियो, लाल प्रोडक्ट का ये वीडियो, जैसा कि अभी मैंने कहा कि लाली मेरे श्याम की जित देखूं तित लाल, लाली देखन मैं चली मैं भी हो गई लाल। लेकिन मैं लाल नहीं हुआ, मैं तो वैसा का वैसा वाइट ही हूँ आप लोगों के आगे। तो शुरू करते हैं, सब्सक्राइब कर दीजिए सबसे पहले चैनल को और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे एड्रेस और बाकी जानकारियाँ तमाम आप लोगों को मिलती रहे। दोस्तों, लाल के अंदर अभी देखिए करवा चौथ है सामने, लाल कलर का बहुत बड़ा महत्व है। अगर आप जानना चाहते हैं कि भाई लाल कलर ही क्यों पहना जाता है इस करवा चौथ के त्यौहार के ऊपर, क्यों इसको इतना शुभ माना जाता है, कलर तो बहुत सारे हैं, रेनबो में सात कलर दिए गए हैं, लेकिन लाल का इतना महत्व क्यों रखा गया है, शरीर में दौड़ता हुआ खून भी क्यों लाल है, तो जरूर कमेंट में करके बताइएगा, पूछिएगा मुझसे लाल ही क्यों।
तो ज़रूर मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँगा जिसमें मैं बताऊँगा लाल ही इस प्रसंग में, शुभ प्रसंग में, किसी भी शुभ प्रसंग में, किसी भी विधान में क्यों पहना जाता है, उसके लिए एक स्पेशल वीडियो मैं बना दूंगा आपके लिए। तो आज लेकिन शुरू करते हैं कि लाल में क्या-क्या है। अब लाल में दोस्तों देखिए, साड़ी तो लाल आती आती है, साड़ी के साथ कुर्ती, ड्रेस मटेरियल, सूट, सब चीज़ें आपको लाल में मिलने वाली है। लाल और मैरून सिमिलर कलर होता है, शुभ माना जाता है। ये देखिए, ये पूरा बनारसी कॉन्सेप्ट है। मैं दिखाता हूँ एक एक चीज़ आपको, थोड़ा सा आइडिया लगेगा, समय की मर्यादा है। ये दुपट्टा हो गया लाल, बनारसी कॉन्सेप्ट है, पूरा वीविंग है दोस्तों, कहीं भी किसी तरीके का कोई कलर ऊपर से नहीं डाला हुआ है। ये इसका लाल बॉटम जिसके ऊपर बनारसी नीचे पैंट में डिज़ाइन दे दी गई है, अलग से पैच लगा दिया गया है और साथ में ये कुर्ती जो कि अस्तर के साथ है, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन दी गई है, नेक पे पेच लगाया हुआ है और ये वीविंग पूरा का पूरा दिया हुआ है। बहुत खूबसूरत नेक बनी हुई है, स्लीव्स के ऊपर डिज़ाइन बनी हुई है, देख सकते हैं आप, और नीचे दामन में भी यही डिज़ाइन दी हुई है। ये है लाल पूरा आ, कलर, ऐसी ही डिज़ाइनें आपको भरपूर मिलने वाली है। ये देखिए, ये पूरा सेट इसका स्पेशली लाल कलर रहता है, इसमें दो पीस, चार पीस, छः पीस, दस पीस जितना चाहें आप ले सकते हैं। अब आते हैं, ये कुर्ती दिखाई, ये सूट पीसेस, ये देखिए लाल, बहुत ही ज़बरदस्त जॉर्जेट। दोस्तों बता दूं, लाल ऐसे शुभ प्रसंग में तो पहना ही जाता है, किसी भी विधि विधान में पहना जाता है, कोई भी अच्छा कार्य, मंगल कार्य होता है, लेकिन स्पेशल नेपाल के अंदर लाल की 12 महीने डिमांड रहती है। तो अगर नेपाल से कोई हमारे भाई बहन देख रहे हों, जो भी इस टेक्सटाइल व्यापार से जुड़े हुए हों या जुड़ना चाहते हों, तो उन लोगों को लिए बता दूं मैं कि लाल कलर नेपाल में बहुत ज़बरदस्त चलता है, बहुत स्पेशल डिमांड रहती है नेपाल की। नेपाल बॉर्डर के जितने भी जयनगर, मधुबनी और ये सब जितने भी एरियाज़ हैं जो नेपाल के अंदर माल सप्लाई करते हैं, उन पे भी लाल बहुत ज़बरदस्त डिमांड रहती है। मैं व्यापारियों के लिए ये चीज़ कह रहा हूँ। ये देखिए, ये दुपट्टा, बॉटम और ये अनस्टिच सूट, बहुत ही खूबसूरत पीस है, पूरा हैंडवर्क किया हुआ है दोस्तों। डिटेल में जानकारी मैं इस वीडियो में नहीं दे सकता हूँ, इस वीडियो में सिर्फ लाल जो आइटम्स हैं वो मैं आपको थोड़े-थोड़े दिखा रहा हूँ। अब सूट पीसेस में लाल देखिए, और लाल के साथ ही ग्रीन का भी महत्व बहुत रहता है दोस्तों। लाल, ग्रीन, ये सब कलर, पीला, ये सब शुभ प्रसंग में पहने जाते हैं। जिस भी कलर के बारे में आप जानना चाहते हो कि शुभ प्रसंग में कौन से एरिया में कौन सा कलर पहना जाता है, बिहार को लेते हैं तो छठ पूजा के अंदर पीला पहना जाता है, ठीक है ना। महाराष्ट्र को अगर लेते हैं तो ग्रीन कलर बहुत ज़बरदस्त पहना जाता है दोस्तों। कई जगह हैं जहाँ पे ग्रीन को भी महत्व दिया जाता है। आप जिस कलर के बारे में, जिस एरिया से हैं, उस कलर के बारे में जो जानना चाहते हैं तो मैं आपको पूरी चीज़ बताऊंगा कि क्यों उस एरिया के अंदर पर्टिकुलर वो कलर पहना जाता है। जो भी कलर आपकी चॉइस, चॉइस हो उस कलर के बारे में नाम लिख के नीचे भेजें तो मैं आपको पूरी पूरी जानकारी दे दूंगा। अब आते हैं दुपट्टे के ऊपर। ये देखिए, किसी भी मंदिर में माता रानी, अभी तो नवरात्रा चल रहा है, देखिए सबसे बढ़िया आ, हमारे गुजरात का तो नवरात्रा सबसे बेस्ट होता है पूरे हिंदुस्तान के अंदर। पूरे हिंदुस्तान में ही नहीं, आप वर्ल्ड के किसी भी कोने में चले जाइए, वहाँ पे गुजराती कम्युनिटी अगर आपको मिलती है तो वहाँ बड़े धूमधाम से इस पर्व को मनाया जाता है। नौ दिन पूरा नवरात्रा की धूम रहती है। हमारे यहाँ तो अभी ये समझिए कि दिन की शुरुआत जो है सुबह सात बजे या छः बजे से नहीं होती है। दिन की शुरुआत अभी ये समझिए रात को नौ बजे होती है। पब्लिक रोड के ऊपर इतनी मिलेगी पूरे गुजरात के अंदर। बच्चियां हमारी माँ नवरात्रा का रूप, माँ नौ दुर्गा का रूप गरबा खेलती हैं रात को तीन तीन बजे तक, चार चार बजे तक, पाँच पाँच बजे तक। गुजरात ऐसा प्रदेश है एक जहाँ पे माता रानी की कृपा से कोई क्राइम वगैरह नहीं रहता है, बच्चियाँ अकेली घूमती है और बहुत ही सब मिलजुल कर प्रेम से इस त्यौहार को मनाते हैं। तो नवरात्रा का अपना एक महत्व है। ये दुपट्टा है, माता रानी को जो चुनरी ओढ़ाई जाती है वो चुनरी इसको बोल सकते हैं। शादी ब्याह के अंदर अगर बात करें तो जो लाल कलर का जोड़ा पहनती है उसके ऊपर भी दुपट्टा जो हमारी दुल्हन होती है, जो हमारी बेटियां होती है, जो हमारी बहुएं होती हैं, वो ये दुपट्टा ऊपर से पहनती है। तो ये भी हो गया लाल। अब लाल में साड़ियों में तो इतना कलेक्शन है, इतना कलेक्शन है कि अगर मैं दिखाते रहूं रात भर भी तो <laughs> अब ये देखिए चिकनकारी में ये रेड है स्पेशल। इतनी चीज़ें हैं ना मेरे पास में कि मैं अगर शाम तक भी बैठ के दिखाते रहूं तो लाल ही लाल, लाल ही लाल दिखाते जाऊंगा। तो अगर स्पेशल लाल की डिमांड आप लोगों के यहाँ भी है तो आप बिल्कुल स्पेशल लाल का ऑर्डर देखिए हमारे यहाँ से आइटम्स मंगवा सकते हैं। लाल लहंगे हैं, ये देखिए लहंगा लाल, बिल्कुल एक से क्लासिकल डिज़ाइन है इसके अंदर आपको मिलेगी। लाल चुनरी की अगर बात करें तो ये देखिए जॉर्जेट के ऊपर बहुत ही खूबसूरत साड़ी है। हमारे मारवाड़ी घरों के अंदर जो राजस्थान से जो लोग खास रहते हैं वहाँ बहुत ही खूबसूरत तरीके से इस साड़ी को पहना जाता है। चाहे नवरात्रा हो चाहे करवा चौथ हो, ये लाल कलर का इस्तेमाल होता है। बनारसी लाल में भी बहुत खूबसूरत खूबसूरत डिज़ाइन है। प्रिंटेड में भी लाल आपको खूबसूरत कलेक्शन मिल जाएगा, एक से एक लाजवाब साड़ी मिल जाएगी। लाल के ऊपर ये देखिए मॉस है, उसके ऊपर हाफ कोटिंग किया हुआ है। हाफ कोटिंग के साथ में ये सिरोस्की वर्क किया हुआ है बहुत ही खूबसूरत तरीके से। मतलब लाल को और कितना अच्छे तरीके से खूबसूरत बनाया जा सकता है वो प्रयास पूरा पूरा हम करते हैं। प्योर कॉटन सूती साड़ी की बात करता हूँ, इसमें भी लाल आपको मिल जाएगा। ये देखिए फॉयल किया हुआ है, किसी भी तरीके का वीविंग नहीं है, लेकिन फॉयल भी फुल गारंटेड है। आप जहाँ धोना चाहें, जैसे धोना चाहें, हाथ धुलाई, मशीन धुलाई, पटक पटक के धोबी धुलाई, जिस भी तरीके का आप करते हैं, ये सब मील प्रिंट होता है, फ्यूजिंग किया हुआ रहता है, बिल्कुल भी ये गोल्ड कलर निकलने वाला नहीं है किसी भी तरीके से, फुल गारंटेड पीस है। ये देखिए बनारसी लाल, ये देखिए अब मैं कहाँ कहाँ के लाल की बात करूँ, ये एक से एक लाल, दुल्हन के लिए लाल, ये देखिए दुल्हन के लिए लाल तो हमेशा ही, हाँ शादियों का सीज़न है भाई, सामने अभी जैसे ही दिवाली, हमारी दिवाली की पूजा कंप्लीट होती है, देव उठनी ग्यारह से लगन शुरू होता है, तो फुल फ्लैश कितनी लाख शादियां इस बार है। तो आप कहाँ तक पहुंच सकते हैं इस लाल को लेकर के, ये देखिए। तो ये बहुत सारा कलेक्शन मैंने लाल का आप लोगों को दिखाने का प्रयास किया है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आ, आप भी फ्यूचर में किसी स्पेशल कलर का, जैसा कि मैंने बताया हर स्टेट में थोड़ा अलग-अलग कल्चर है, छठ पूजा के ऊपर पीला चलता है, क्यों चलता है पीला, क्यों शुभ प्रसंग में लाल पहना जाता है, क्यों महाराष्ट्र के अंदर ग्रीन कलर को ज़्यादा महत्व दिया जाता है, ब्लू कट किया जाता है कई एरिया के अंदर, ब्लू बिल्कुल नहीं चलता है। तो अगर आप भी किसी कलर के बारे में स्पेसिफिक जानना चाहते हो तो कमेंट करके ज़रूर मेरे को बताएं। मैं स्पेशली ये लाल भी क्यों शुभ प्रसंग में पहना जाता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। जिस कलर के बारे में आपको जानना हो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और उम्मीद करता हूँ जो कलेक्शन मैंने दिखाया है वो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर कहीं भी लाल की डिमांड आप लोगों के पास है, होगी हंड्रेड परसेंट बिल्कुल, तो आप हमारे यहाँ से खरीदी कर सकते हैं। कंज्यूमर को हम बेचते नहीं हैं। अगर बिजनेस आप कर रहे हैं तो हमारे साथ जुड़कर ये किसी भी तरीके का प्रोडक्ट आप हमारे यहाँ से मंगवाना चाहते हैं वो मंगवा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। इसी मंगल कामना के साथ इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।